नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गाँधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय। सतत शिक्षा विद्यालय, स्नातक डिग्री कार्यक्रम, वैकल्पिक पाठ्यक्रम। BGSI शून्य शून्य एक जेंडर संवेदीकरण, समाज, संस्कृति और परिवर्तन। खंड पाँच जेंडर, कानून एवं समाज, इकाई, पंद्रह जेंडर आधारित हिंसा। पंद्रह दशमलव एक प्रस्तावना। जेंडर आधारित हिंसा, Gender-Based Violence, शायद विश्व भर में सर्वाधिक फैली हुई तथा समाज में सहनीय हिंसा का एक रूप है। भारत में यह व्यापक स्तर पर है और एक गंभीर चुनौती है। इसका संबंध पितृसत्तात्मकता तथा इस मूलभूत विश्वास से है कि पुरुषों को विशेषाधिकार तथा शक्ति होती है कि वे महिलाओं के साथ हिंसा करें। इसकी जड़ महिलाओं की अधीनता की स्थिति, पितृसत्तात्मकता तथा पुरुषत्व की अवधारणा इन सभी कारणों से जुड़ा है। पुरुषत्व की अवधारणा में माना जाता है कि वास्तव में पुरुष वह हैं जो महिलाओं के साथ हिंसा करें। जीबीवी महिलाओं को भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों तथा उनके मानवाधिकारों का उपयोग करने में सबसे बड़ी बाधा है। पंद्रह दशमलव दो उद्देश्य। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप जान सकेंगे जेंडर आधारित हिंसा की अवधारणा, जेंडर आधारित हिंसा के रूप और भारत तथा अन्य देशों में उनके विस्तृत रूप, इस प्रकार की हिंसा के कारणों तथा उसके परिणामों को समझना। इस प्रकार की हिंसा के समाधान तथा उसके विरोध के विभिन्न उपायों जैसे कानून एवं सामाजिक तरीके से निपटने पर चर्चा करना। पंद्रह दशमलव तीन जेंडर आधारित हिंसा क्या है? जेंडर आधार हिंसा पद का प्रयोग उस हिंसा को समझने के लिए किया जाता है जो किसी व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों के समूह को उनके जेंडर के आधार पर चिन्हित करके किया जाता है। इसमें उस प्रकार के कार्य शामिल हैं जिसके परिणाम स्वरूप शारीरिक, यौन या मनोवैज्ञानिक क्षति होती है या हो सकती है। इस प्रकार के कार्यों में धमकी देना, बल प्रयोग तथा स्वच्छंदता को मनमानी तरीके से रोकना भी लिंगाधारित हिंसा के रूप हैं। इस प्रकार की जेंडर आधारित हिंसा परिवार में भी हो सकती है, शांति के समय में या संघर्ष के दौरान समुदाय में भी हो सकती है। यह परिवार के सदस्यों द्वारा, परिचितों, अजनबियों अथवा निजी सहभागियों द्वारा किया जा सकती है और सदस्यों में उसका पति भी शामिल हो सकता है। यद्यपि हिंसा पुरुष, महिला या बच्चा सभी के लिए पीड़ादायक अनुभव है, किंतु लिंगाधारित हिंसा मुख्यतः पुरुषों द्वारा महिलाओं और लड़कियों पर उनके जेंडर के आधार पर निहित कारणों से की जाती है। यह महिलाओं की गरिमा, सुरक्षा, यौनिकता, प्रजनन क्षमता तथा अपने शरीर पर उनके नियंत्रण के आधार, स्वायत्तता को प्रभावित करता है। इसके अतिरिक्त यह महिलाओं के शारीरिक तथा मानसिक स्वास्थ्य को पूर्णतः प्रभावित करता है।
महिलाओं और पुरुषों के बीच शक्ति की असमानता के कारण होने वाली लिंगाधारित हिंसा सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक तथा संरचनागत असमानताओं के कारण और बढ़ जाती है। जेंडर आधारित तथा महिलाओं के विरुद्ध हिंसा violence against women V के बीच थोड़ा सा अंतर है। यद्यपि दोनों पदों का प्रायः घालमेल कर दिया जाता है और एक दूसरे के स्थान पर उसका प्रयोग किया जाता है। महिलाओं के विरुद्ध हिंसा वी ए डब्ल्यू में महिलाओं तथा लड़कियों के विरुद्ध किसी भी प्रकार की जेंडर आधारित हिंसा जीबीवी के किसी भी कार्य को शामिल किया जाता है, किंतु जेंडर आधारित हिंसा में हिंसा के जेंडर आयामों को अपराध कर्मी तथा पीड़ित दोनों ही परिप्रेक्ष्यों में देख जाता है। इसलिए जीबीवी पद अधिक व्यापक तथा ज़्यादा समावेशी है। जेंडर आधारित हिंसा महिलाओं तथा पुरुषों के बीच असमानता को दिखाती है और पुष्ट करती है तथा पीड़ितों के स्वास्थ्य, गरिमा, सुरक्षा तथा स्वायत्तता से समझौता करता है। अनफपा, इसमें मानवाधिकार उल्लंघन की व्यापक परिधि को भी शामिल किया गया है। जेंडर आधारित हिंसा में अधिकांश महिलाएँ एवं लड़कियाँ ही शिकार होती हैं, किंतु सिर्फ़ वही इसका शिकार नहीं होती। कभी कभी पुरुष और लड़के भी इस प्रकार की जेंडर आधारित हिंसा के शिकार होते हैं। ऐसा कितने लोगों के साथ होता है इसके बारे में स्पष्ट रूप से जानकारी नहीं है। समलैंगिक महिलाओं, लेस्बियंस, समलैंगिक पुरुषों, गे, द्विलिंगी, बाइसेक्सुअल्स व्यक्तियों तथा किन्नरों, ट्रांसजेंडर लोगों के विरुद्ध हिंसा इस बात का प्रमाण है कि किस प्रकार जेंडर आधारित हिंसा यौनिकता, यौन संबंध के संदर्भ में मुख्य धारा तथा वैकल्पिक प्रयोग समझ और उनके यौन संबंधों के परिणामस्वरूप होने वाले तनावों के कारण होती है। अब निम्नलिखित अनुभागों में जेंडर आधारित हिंसा की श्रेणियों के बारे में जानते हैं। पंद्रह दशमलव चार जेंडर आधारित हिंसा की श्रेणियाँ। महिलाओं के विरुद्ध हिंसा पर संयुक्त राष्ट्र की विशेष रिपोर्ट उन्नीस सौ चौरानवे में महिलाओं के विरुद्ध हिंसा को परिवार के भीतर हिंसा, समुदाय में हिंसा तथा राज्य शासन के द्वारा की गई या उसकी अनदेखी से हुई हिंसा। मोटे तौर पर भारत में महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के इन रूपों को इस प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। क. परिवार में हुई हिंसा, जैसे घरेलू हिंसा, घर के भीतर बच्चों के साथ यौन दुर्व्यवहार, दहेज के कारणों से हुई हिंसा, बलात्कार तथा परिवार के सदस्यों द्वारा कौटुंबिक बलात्कार, सम्मान की रक्षा के कारण अपराध, लिंग सापेक्ष गर्भपात, लड़की होने की जानकारी के कारण गर्भपात तथा कन्या भ्रूण हत्या, महिलाओं के यौनांग विकृति तथा ऐसी दूसरी प्रथाएँ जो समलैंगिक महिलाओं, द्विलिंगी तथा किन्नर लोगों के संदर्भ में अपनाई जाती हैं और यौनेच्छता तथा प्रजनन के अधिकारों के उल्लंघन को शामिल किया जाता है।
ख, समुदाय में हुई हिंसा, कार्यस्थल तथा अन्य सार्वजनिक स्थानों पर होने वाले बलात्कार, यौन दुर्व्यवहार, यौन उत्पीड़न, तेजाब फेंकना, डायन करार देकर पीड़ित करना, सती प्रथा, सम्मान की रक्षा के नाम पर अपराध, महिलाओं तथा बच्चों की तस्करी, अवैध व्यापार, बलपूर्वक वेश्यावृत्ति कराना, विकलांग महिलाओं के विरुद्ध हिंसा, सांप्रदायिक हिंसा तथा आदिवासी और दलित महिलाओं के विरुद्ध हिंसा इसमें शामिल हैं। ग। सत्ता के अभिकर्ताओं द्वारा की गई या उनकी अनदेखी से हुई हिंसा इसमें कस्टडी में हुए बलात्कार, उत्पीड़न तथा हत्या, युद्ध की स्थितियों में जेंडर आधारित हिंसा शामिल है। इसके अतिरिक्त प्रवासी महिला कर्मियों, शरणार्थियों और देश में विस्थापित लोगों के विरुद्ध हिंसा तथा सांप्रदायिक हिंसा और व्यापक स्तर पर होने वाले अन्य अपराध। महिलाओं के विरुद्ध हिंसा की श्रेणियों का निर्धारण ऐसा नहीं है कि उसमें कोई लक्ष्मण रेखा बनी हो, अपितु किसी प्रकार की हिंसा को एक से अधिक श्रेणियों में रखा जा सकता है। महिलाओं के विरुद्ध हिंसा की ये श्रेणियां भी एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं तथा वे महिलाओं के मानवाधिकारों को रोकने या उन्हें अधीन बनाने के पूरे प्रयास करती हैं। पंद्रह दशमलव पाँच जेंडर आधारित हिंसा के रूप तथा स्तर। जेंडर आधारित हिंसा पर लंबे समय से चुप्पी और सहिष्णुता की संस्कृति ने पर्दा ढका है। इसके संदर्भ में सही आंकड़े खोज पाना कठिन है क्योंकि इस प्रकार की हिंसा के बारे में लांछन, शर्म तथा प्रतिशोध न लिया जाए इस भय से रिपोर्ट नहीं दर्ज कराई जाती। भारत में जेंडर आधारित हिंसा का स्तर कितना है इसका आधार भारत सरकार के राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी से प्राप्त आंकड़े हैं। इन आंकड़ों से पता चलता है कि महिलाओं के विरुद्ध हुए गंभीर अपराधों में जो मामले दर्ज हैं उनमें सबसे बड़ा हिस्सा 36 प्रतिशत घरेलू हिंसा, पति तथा संबंधियों की क्रूरता भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अट्ठानवे ए के अंतर्गत दर्ज मामलों का है। इसके बाद दूसरे स्थान पर 24 प्रतिशत महिलाओं की मर्यादा का उल्लंघन करने की प्रवृत्ति की गई प्रताड़ना है। सांख्यिकी तथा कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय की रिपोर्ट भी बताती है कि महिलाओं की मर्यादा के उल्लंघन, शीलभंग से जुड़े अपराधों में थोड़ी बढ़ोतरी हुई है, जबकि बलात्कार, अपहरण तथा अपहरण और महिलाओं की मर्यादा भंग करने की प्रवृत्ति के कारण प्रताड़ना के मामलों में बड़े पैमाने पर वृद्धि हुई है। आंकड़ों से पता चलता है कि युवतियों पर यह अपराध बढ़ा है। 2014 में जितनी महिलाएं इससे पीड़ित हुई उनमें 44 प्रतिशत महिलाएं 18 से 30 वर्ष की थीं, जबकि पीड़ित महिलाओं में से उम्र 6 वर्ष से कम की थी। 2014 में इस संदर्भ में दर्ज हुए आंकड़े इस प्रकार हैं। तालिका पंद्रह दशमलव एक, भारत में महिलाओं के विरुद्ध प्रमुख अपराध 2014। बलात्कार छत्तीस हजार सात सौ पैंतीस, बलात्कार करने का प्रयास चार हजार दो सौ चौंतीस, महिलाओं का व्यपहरण एवं अपहरण सत्तावन हजार तीन सौ ग्यारह। दहेज के कारण हुई मृत्यु, हत्याएँ आठ हजार चार सौ पचपन। महिलाओं की मर्यादा भंग करने की प्रवृत्ति से हुई प्रताड़ना आठ हजार दो सौ पैंतीस। स्रोत, भारत में अपराध 2014, भारतीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो, गृह मंत्रालय, भारत सरकार। आगे जिन बातों पर चर्चा करेंगे उसे जानने के पहले आप जांचिए कि इस इकाई में अब तक आपने क्या समझा है। प्रगति परीक्षण अभ्यास एक, जेंडर आधारित हिंसा अन्य प्रकार की हिंसा से किस प्रकार भिन्न है? दो, जेंडर आधारित हिंसा का महिलाओं पर क्या प्रभाव पड़ता है? तीन, जेंडर आधारित हिंसा क्यों होती है? चार, जेंडर आधारित हिंसा के कुछ रूपों का उल्लेख कीजिए। इस अनुभाग में हम जेंडर आधारित हिंसा के कुछ प्रमुख प्रकारों का अध्ययन करेंगे। आप सुन रहे ऑडियो लर्न इग्नू को। पंद्रह दशमलव छह, भारत में जेंडर आधारित हिंसा के प्रमुख प्रकारों का अध्ययन। जेंडर आधारित हिंसा के प्रमुख प्रकार हैं। 15.6.1 यौन अपराध कार्यस्थल पर बलात्कार, छेड़खानी और यौन उत्पीड़न। ऐतिहासिक रूप से महिलाओं को शुचिता, कौमार्य, शील तथा सम्मान, इज्जत का संग्राहक माना जाता है। महिलाओं पर यौन हिंसा सहित कई तरीकों से पितृसत्तात्मक नियंत्रण लगाया जाता रहा है और उसे परिवार समुदाय की इज्जत के नाम पर उचित ठहराया जाता रहा है। इस अवधारणा के कारण महिलाओं के शरीर पर यौन हिंसा से लेकर महिलाओं को शर्मिंदा करने और उनको अपने अधीन बनाने को उचित ठहराया गया। इसी तरह इसने महिलाओं की स्वतंत्रता, चुनाव के लिए नियम बनाने तथा उन पर ड्रेस कोड, पहनावे तय करना, लागू करने को भी उचित ठहराया गया। यौन हिंसा तथा बलात्कार ऐसे उपकरण हैं जिसके द्वारा शक्ति का प्रयोग समाज में असमानता की स्थिति बनाने के लिए किया जाता है, जिससे महिलाओं पर पुरुषों का नियंत्रण हो। यह विचारधारा परिवार, समुदाय तथा राज्य, शासन की संरचना बनाती है। इसके साथ जातिवाद तथा सांप्रदायिकता जोड़कर एक समुदाय के अधीन दूसरे समुदाय को रखने का कार्य किया जाता है। यद्यपि बलात्कार तथा अन्य प्रकार की यौन हिंसा निरंकुश होकर और बढ़ गई है, किंतु इस मुद्दे पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तब चर्चा हुई जब चलती हुई बस में दिसंबर 2012 में एक युवती के साथ बर्बरतापूर्वक सामूहिक बलात्कार के कारण उसकी हत्या की गई। इसके परिणाम स्वरूप बलात्कार तथा अन्य यौन अपराधों के लिए कानूनों में सुधार किए गए। 15.6.2 दहेज के कारण मृत्यु एवं उत्पीड़न।
इस बात को साबित करने के लिए आंकड़ों की आवश्यकता नहीं है कि दहेज के कारण युवतियों की हत्या, आत्महत्या के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, जो चिंता की बात है। इसका कारण यह है कि इनमें होने वाली बहुत सी मौतें तथा उत्पीड़न की रिपोर्ट दर्ज नहीं कराई जाती या उन्हें दुर्घटना के कारण हुई मृत्यु के भ्रामक प्रावधानों में दर्ज कर दिया जाता है। दहेज उत्पीड़न के कारण हत्या का एक मामला अक्टूबर 2012 में आया जिसने देश भर को झकझोर दिया। वह था 25 वर्षीय टेक्नोलॉजी स्नातक प्रवर्तिका गुप्ता का मामला। उसके बेडरूम में उसे तथा उसके तेरह महीने के बच्चे को जला दिया गया था। युवा माँ तथा बच्चे को उसके पति तथा ससुराल वालों ने दहेज के कारण हुए विवाद के बाद मार डाला। महिला के माता पिता 10 लाख रुपए तथा एक होंडा सिटी कार पति के माता पिता को देने के लिए राजी हो गए थे तथा वे अभी इसको जुटाने की तैयारी कर ही रहे थे कि उसके पति के परिवार वालों, ऐसा आरोप है कि उनसे अपने लिए एक फ्लैट खरीदने की मांग की। अनीश नागपाल 2014 डंडा दहेज से जुड़ा कानून, दहेज निरोधक अधिनियम 1961 को अब सख्ती से लागू किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अट्ठानवे एम ए दहेज उत्पीड़न तथा धारा 304 बी में दहेज के कारण की जाने वाली हत्या के लिए दंड का प्रावधान है। दहेज उत्पीड़न के बढ़ते मामलों से पता चलता है कि दहेज विरोधी कठोर कानूनों तथा दहेज के विरुद्ध लगातार चलाए गए अभियानों का बहुत कम असर महिलाओं के विरुद्ध होने वाले जघन्य अपराधों पर पड़ा है। भारत में सभी जातियों, वर्गों, धर्मों तथा शिक्षित अशिक्षित लोगों में दहेज प्रथा लागू है। यद्यपि यह याद करना जरूरी है कि महिलाओं के विरुद्ध घर के भीतर हो रही हिंसा की सभी घटनाएं दहेज के कारण हो रही हैं, यह जरूरी नहीं। नारीवादी वकील मानते हैं कि महिलाओं का परिवार उनका किसी परिवार में विवाह करने के लिए जिम्मेदार हैं, चाहे वह दहेज देकर हो या बिना दहेज के डंडा, इसलिए उसको, लड़की को, पढ़ाने तथा काम करने और अपने मायके, जहां उसने जन्म लिया, लौट आने के लिए कहने और उसका साथ देने के बजाय विवाह के संबंधों पितृसत्तात्मक दृष्टिकोण इस विश्वास में है कि सभी महिलाओं के जीवन का लक्ष्य यह है कि महिला की मृत्यु की सही जगह उसके पति का घर है, जो जहां वह दंपति सुख प्राप्त करते हुए मरे। इसके कारण पति के यहाँ ससुराल में मौत, हिंसा तथा उत्पीड़न का सामना कर रही हैं। 15.6.3 घरेलू हिंसा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 3 NFHS तीन की घरेलू हिंसा के बारे में जो पड़ताल कर निष्कर्ष निकाले गए हैं वे इस प्रकार हैं। यह निष्कर्ष 28 राज्यों तथा राष्ट्रीय राजधानी में 2005-06 के दौरान एक लाख पच्चीस हजार लोगों से साक्षात्कार के आधार पर निकाला गया है।
घटनाएँ और श्रेणियाँ, भारत की 40 प्रतिशत महिलाओं ने अपने वैवाहिक जीवन में कभी न कभी घरेलू हिंसा सहन की है। सैंतीस प्रतिशत महिलाएँ ऐसी हैं जिनका कभी विवाह हुआ था और उन्होंने कभी अपने पति की शारीरिक या यौन हिंसा सहन की है। सोलह प्रतिशत महिलाओं ने अपने सहभागी की भावनात्मक हिंसा सहन की है। दस पत्नियों में से एक अर्थात दस प्रतिशत पत्नियों ने कम से कम एक बार यौन हिंसा जैसे वैवाहिक बलात्कार को भुगता है। चोट पहुंचाना, जिन महिलाओं का कभी विवाह हुआ और उन्होंने अपने पर हुई शारीरिक या यौन हिंसा की रिपोर्ट दर्ज कराई, उनमें से 36 प्रतिशत मामले काटने, मुक्के मारने या चोट पहुँचने, 9 प्रतिशत मामले आँख में चोट पहुँचने, मोचा जाना, हड्डी खिसकने या जलाने के दर्ज हुए हैं, जबकि सात प्रतिशत मामले गंभीर घाव, हड्डियों के टूटने, दांत टूटने या अन्य तरह से गंभीर रूप से घायल होने के हैं और दो प्रतिशत रिपोर्ट गंभीर रूप से जलने के हैं। हिंसा तथा विवाह के वर्षों के बीच संबंध। जिन महिलाओं ने घरेलू हिंसा के मामले दर्ज करवाए उनमें से अधिकांश अपने पतियों से विवाह के शुरुआती दो वर्षों में ही शारीरिक रूप से प्रताड़ित हुई। आंकड़ों के अनुसार विवाह होने के दो वर्ष के भीतर ही बासठ प्रतिशत महिलाएँ शारीरिक या यौन हिंसा का शिकार हुई, जबकि बत्तीस प्रतिशत महिलाओं ने विवाह होने के पाँच वर्षों के भीतर ही हिंसा भुगती। सहायता मांगना। चार पीड़ित महिलाओं में से केवल एक महिला ही सहायता मांगने की कोशिश करती हैं तथा हिंसा को खत्म करने के लिए अपने पति के घर से बाहर जाकर इसे सुलझाने की कोशिश करती हैं। घरेलू हिंसा की शिकार केवल दो प्रतिशत महिलाएँ ही पुलिस के हस्तक्षेप की मांग करती हैं। यौन हिंसा की शिकार किंतु शारीरिक हिंसा की शिकार नहीं हुई अधिकांश महिलाओं ने इस हिंसा के बारे में कभी भी किसी को नहीं बताया, पचासी प्रतिशत तथा केवल आठ प्रतिशत महिलाओं ने ही कभी किसी से इसके बारे में सहायता मांगी। पीड़ित महिलाएँ प्रायः अपने परिवार से ही सहायता की मांग करती हैं। महिलाओं में धारणाएँ पचपन प्रतिशत महिलाएँ मानती हैं कि बहुत से मामलों में पतियों का दुर्व्यवहार झेलना ही होता है। इकतालीस प्रतिशत महिलाओं ने माना कि उनके पति जब उनकी पिटाई सास ससुर के अपमान के कारण की तो वह उचित ही था। पैंतीस प्रतिशत महिलाओं ने माना कि जब उन्होंने अपने घर की ज़िम्मेदारी नहीं संभाली या बच्चों की देखभाल नहीं की तब पतियों की पिटाई ठीक थी। पुरुषों में धारणाएँ। सर्वेक्षण में शामिल पचहत्तर हज़ार भारतीय पुरुषों में से लगभग इक्यावन प्रतिशत पुरुषों का मानना है कि अपनी पत्नियों को मारना या थोड़ी चोट पहुंचाना कुछ मामलों में जायज़ है, खासतौर से तब जब वे सास ससुर का अपमान करें। कुछ पुरुष मानते हैं कि पत्नियों को तब भी पीटा जा सकता जब वे खाना अच्छा न बनाएँ या यौन संबंध से इनकार करें।
महिला घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम Protection of Women from Domestic Violence Act PWDVA इस समस्या के समाधान के लिए 2005 में बनाया गया था। घरेलू हिंसा से महिलाओं को सुरक्षित करने के लिए यह एक महत्वपूर्ण चुनौती है कि महिलाओं तथा पुरुषों की यह धारणा बदले कि कुछ परिस्थितियों में घरेलू हिंसा उचित होती है। 15.6.4 मानव तस्करी भारत महिलाओं और लड़कियों की दूसरे देशों में तस्करी, अवैध व्यापार करने का और बाहर से लाई गई महिलाओं और लड़कियों की तस्करी का प्रमुख अड्डा बन गया है। एक अनुमान के अनुसार भारत 20 से पैंसठ मिलियन बंधुआ मजदूर की मानव तस्करी की समस्या का एक बड़ा कारक बन गया है। संयुक्त राज्य डिपार्टमेंट ऑफ़ स्टेट 2013 डंडा भारत मानव तस्करी से पीड़ित लोगों की शरणस्थली बनने वाला दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा देश बन गया है। भारत में मानव तस्करी का तरीका बताता है कि मानव तस्करी का 90 प्रतिशत हिस्सा देश में हो रही मानव तस्करी का है, जबकि केवल 10 प्रतिशत मानव तस्करी अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से होती है तथा इसके सबसे ज़्यादा शिकार सामाजिक और आर्थिक रूप से उपेक्षित लोग होते हैं, जिसमें निचली जातियों के लोग भी शामिल हैं। मानव तस्करी का शिकार आसानी से होने वालों में वे महिलाएँ और लड़कियाँ हैं जो अपने परिवार से दूर रहती हैं तथा जो ग्रामीण इलाकों में गरीबी में रहती हैं, झुग्गियों या सड़कों पर रहती हैं, शारीरिक एवं मानसिक रूप से विकलांग व्यक्ति और जो उत्पीड़न के कारण कलंकित महसूस कर रही है तथा जो जातीय या सांप्रदायिक हिंसा भोग रही है। हर वर्ष हज़ारों महिलाएँ और लड़कियाँ खरीदी और बेची जाती है। उनको मजबूर किया जाता है या फंसाया जाता है, नशा देकर फंसाया जाता है, अपहरण किया जाता है, धोखेबाजी से मारपीट से या बलपूर्वक उनको शोषण की ज़िंदगी जीने या गुलामों की तरह रहने की स्थिति में डाल दिया जाता है जिसमें वे बहुत मोलभाव नहीं कर सकती। जो लड़कियाँ अपने अधिकारों के लिए लड़ती हैं उनको प्रायः विभिन्न प्रकार की हिंसा जैसे बलात्कार, प्रताड़ना, आज़ादी पर रोक। बंधुआ मजदूरी और जबरदस्ती विवाह का सामना करना पड़ता है। भारतीय दंड संहिता में मानव तस्करी को लेकर प्रावधान दशकों पहले बन चुके हैं, किंतु 2013 में इनमें संशोधन किया गया और इन अपराधों की यथार्थ पर आधारित व्याख्या की गई। देश के भीतर तथा बाहर जो आपराधिक जाल बने हुए हैं उनको भी जाँच के दायरे में लाया गया। भारतीय दंड संहिता की धारा 370 तथा 370 ए डंडा इसके अतिरिक्त अनैतिक व्यापार निरोधक अधिनियम 1956 में मानव तस्करी की समस्या का निवारण ढूंढा गया है। 15.6.5 तेजाब, एसिड, फेंकना डैश।
भारत में किशोरावस्था की लड़कियों तथा युवा महिलाओं पर तेजाब फेंकने की घटनाएँ लगातार मीडिया में आ रही हैं और पिछले कुछ वर्षों में ये घटनाएँ तेज़ी से बढ़ी हैं। यद्यपि भारत में फरवरी 2013 के पहले तक इस प्रकार का कोई सरकारी आंकड़ा या व्यवस्थित रिकॉर्ड नहीं था कि इस प्रकार की कितनी घटनाएँ हुई हैं जब तक कि इसे भारतीय दंड संहिता, धारा 326 ए तथा बी के अंतर्गत इसे विशेष अपराध नहीं माना गया। एसिड अटैक के विरुद्ध अभियान तथा संघर्ष, campaign and struggle against acid attack C जो कि एक सिविल Society नेटवर्क है, उसने केवल कर्नाटक में 1999 से 2007 के बीच छप्पन ऐसे मामलों की सूची बनाई। सी एस I 2007 डंडा एसिड सर्वाइवर्स के फाउंडेशन इंडिया एस के अनुसार भारत में एसिड अटैक तेजाब फेंकने के मामले प्रतिवर्ष 100 से 500 तक हो सकते हैं। 2013 में भारतीय दंड संहिता की धारा 326 ए तथा बी के अंतर्गत एसिड अटैक को विशेष अपराध माना गया। बॉक्स पंद्रह दशमलव एक। तेजाब के जख्म से ज़िंदा बची लक्ष्मी की केस स्टडी। 2009 में 15 वर्षीय लक्ष्मी जब अपने घर से काम करने के लिए एक किताब की दुकान पर जा रही थी जहाँ वह पार्ट टाइम सेल्स पर्सन का काम करती थी, तब उसने सुना कोई उसका नाम बुला रहा है। उसने देखा कि मोटरसाइकिल पर दो लोग थे। पिछली सीट पर बैठी लड़की से वह परिचित थी और मोटरसाइकिल चला रहा लड़का उसका जानने वाला था। वह उससे शादी करना चाहता था तथा उसने उसे मना कर दिया था। जैसे वह उनके पास पहुँचती है कि लड़की ने उस पर एसिड फेंक दिया। उसका चेहरा, उसकी छाती तथा हाथ इतने जल गए कि पहचानना मुश्किल था और उसे भयानक दर्द हो रहा था। कई पीड़ादायक ऑपरेशन के बाद लक्ष्मी का घाव थोड़ा भरा और अब वह एसिड अटैक के बाद ज़िंदगी के लिए संघर्ष करने वाले व्यक्तियों की सहायता के लिए एक अभियान की अगुवाई कर रही है। वह दिल्ली में रहती है तथा उसने अदालत में जनहित याचिका दायर की कि ऐसा कानून बनाया जाए जो लड़कियों पर तेजाब फेंकने वालों को ऐसा दंड दे, जो दूसरों के लिए एक मिसाल बने तथा पीड़ित लड़कियों के पुनर्वास की एक अच्छी योजना बने। इस याचिका के कारण सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश दिया कि एसिड की बिक्री पर एक नियम बनाकर उसे नियंत्रित किया जाए और एसिड अटैक से पीड़ित व्यक्तियों को न्यूनतम मुआवजा दिया जाए। स्रोत, टाइम्स ऑफ़ इंडिया, सात जुलाई 2009। 15.6.6 सम्मान के कारण अपराध। पिछले वर्षों में इस प्रकार के कई आक्रमण और हत्याएँ इस धारणा के आधार पर हुई कि पीड़ित व्यक्ति ने परिवार समुदाय की बेइज्जती की है। सम्मान रक्षा के उद्देश्य से होने वाले अपराध अधिकांश युवा महिलाओं और लड़कियों के विरुद्ध किए जाते हैं। किंतु जो युवा दंपत्ति अंतरजातीय तथा अंतरधार्मिक विवाह करते हैं, उनको भी निशाना बनाया जाता है।
उनको वो लोग दंड देते हैं जो ये मानते हैं कि उन लोगों ने सामाजिक सीमाओं का उल्लंघन किया है या सामाजिक मर्यादाओं को भंग किया है और यह अपराध अधिकांशतः उनके पुरुष रिश्तेदार करते हैं। इज्जत की अवधारणा तथा इसके लिए महिलाओं के विरुद्ध हिंसा करने में इसका सामाजिक एवं विचारधारात्मक परिप्रेक्ष्य, खासतौर से अपनी मर्जी से शादी करने के मामले में, की चर्चा नारीवादी शोधकर्ताओं ने गंभीरता से की है। सम्मानजनित अपराधों को प्रायः कम रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है और उन्हें दुर्घटना या आत्महत्या बता दिया जाता है। इसके कारण भारत में इस अपराध का स्तर कितना है इसे समझना मुश्किल है। राष्ट्रीय स्तर पर इस प्रकार के अपराधों का कोई सरकारी आंकड़ा नहीं है क्योंकि भारतीय आपराधिक कानून में इस प्रकार का कोई अपराध परिभाषित नहीं किया गया है। इस तरह के होने वाले अपराधों में ज्यादातर खेती करने वाले राज्यों, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश तथा राजस्थान में होते हैं, जहां जमींदारी तथा जाति दोनों जातिगत तथा लैंगिक भेदभाव को कायम रखने के लिए इज्जत की संस्कृति बनाते हैं। 15.6.7 कन्या होने के कारण गर्भपात। भारत की जनसंख्या में महिलाओं से अधिक पुरुष हैं। शिशु लिंग अनुपात की कम दर उन्नीस सौ इक्यानवे से ही चली आ रही है। देखिए तालिका दो डंडा महिला पुरुष का यह समान लिंगानुपात भारत में कई कारणों से बना हुआ है, जिसमें कन्या बाल को गर्भपात के माध्यम से नष्ट करना, गर्भधारण के पहले ही लड़के होने का चुनाव तथा कन्या भ्रूण हत्या की प्रवृत्तियां शामिल हैं। जब हमारा ध्यान लिंगानुपात के आंकड़ों पर सार्वजनिक हस्तक्षेप की ओर जाए तब हम देखेंगे कि ये तो बड़ी समस्या का एक लक्षण ही है। वास्तव में लैंगिक असमानता, भारतीय समाज में महिलाओं के साथ भेदभाव तथा महिलाओं और लड़कियों का निम्न सामाजिक स्तर एक बड़ी सामाजिक समस्या है। इसमें अनैतिक रूप से तथा व्यापारिक दृष्टिकोण से बढ़ते मेडिकल तंत्र की भूमिका को भी कमतर नहीं आंका जा सकता। अल्ट्रासाउंड तथा स्कैनिंग सेंटर के साथ साथ मोबाइल, सचल, सेक्स सिलेक्शन क्लिनिक, लिंग चयन क्लिनिक की भरमार है जो लगभग हर गांव या गांवों के अड़ोस पड़ोस तक बन गए हैं। मुख्यतः महिलाओं की हीन दशा के कारण मेडिकल व्यापार की मांग बढ़ गई है, जो समाज को महिला विरोधी पूर्वाग्रहों को लागू करने के लिए आसानी से टेक्नोलॉजी उपलब्ध करा देता है। कम लिंगानुपात के कारण लड़कियों और महिलाओं के विरुद्ध यौन हिंसा की घटनाएं तेजी से बढ़ती जा रही हैं और बाल विवाह बढ़ रहा है। गर्भपात तथा कम उम्र में विवाह के कारण मातृत्व मृत्यु दर बढ़ रही है तथा विवाह के लिए लड़कियों को दूसरी जगहों पर मानव तस्करी के द्वारा भेजा जा रहा है। संक्षेप में, कम लिंगानुपात महिलाओं को हिंसा और शोषण के दुष्चक्र में धकेलने के लिए दबाव बना रहा है। The Preconception and Prenatal Diagnostic Technique Prohibition of Sex Selection Act 2003 ऐसा कानून है जो इस समस्या को सुलझाने का उपाय है। तालिका पंद्रह दशमलव दो, भारत में महिला पुरुष लिंगानुपात 1901 2011।
विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। पंद्रह दशमलव सात सीमांतीकरण, हाशिए पर धकेलना तथा बढ़ती असुरक्षा। यद्यपि सभी महिलाएँ हिंसा से असुरक्षित हैं, किंतु अल्पसंख्यक समुदायों, हाशिए के समूहों तथा समाज के पिछड़े वर्गों की लड़कियाँ और महिलाएँ सबसे ज़्यादा असुरक्षित हैं क्योंकि उनका सामाजिक आर्थिक स्तर कम है और उनमें कानून तथा न्याय व्यवस्था के साथ सीधे जुड़कर अपने हितों की रक्षा करने की शक्ति कम है। इनमें शारीरिक मानसिक रूप से विकलांग महिलाओं, अनुसूचित जातियों, जनजातियों, धार्मिक रूप से अल्पसंख्यक वर्ग तथा समलैंगिक महिलाओं, समलैंगिक पुरुषों, द्विलिंगी और किन्नर, एलजीबीटी, वृद्ध महिलाओं और युवतियों, तस्करी का शिकार हुई महिलाओं तथा महिला कैदी शामिल हैं। लिंग के भेदभाव को यदि जाति, वर्ग, धर्म, विकलांगता, यौनिकता, व्यवसाय तथा राजनीतिक विश्वास के साथ जोड़ दें तो यह महिलाओं को कई स्तरों पर कमज़ोर कर देता है और महिलाओं की पीड़ा को सामने नहीं लाता तथा इससे न्याय की उनकी आकांक्षा ज़्यादा चुनौतीपूर्ण हो जाती है। पंद्रह दशमलव आठ सारांश। जेंडर आधारित हिंसा की जड़ महिलाओं की अधीनता की स्थिति में है। इसका सीधा संबंध पितृसत्तात्मक व्यवस्था तथा पुरुषत्व की अवधारणा दोनों से है। जेंडर आधारित हिंसा जीबीवी का प्रयोग जेंडर के आधार पर व्यक्तियों को या व्यक्तियों के एक समूह को शिकार बनाने वाली हिंसा तथा व्यक्तियों एवं समुदायों के विरुद्ध होने वाली अन्य प्रकार की हिंसा में अंतर करने के लिए किया जाता है। इसमें वे कृत्य शामिल हैं जो शारीरिक, यौन या मनोवैज्ञानिक क्षति पहुंचाते हैं या पहुंचाए गए। Preconception and prenatal diagnostic techniques, prohibition of sex selection act 2003 एक विशेष कानून है जो इस लिंग परीक्षण निरोधक कानून के रूप में लिंग परीक्षण की समस्या के समाधान के लिए है। यद्यपि हर महिला हिंसा की असुरक्षा से पीड़ित है, किंतु अल्पसंख्यक समुदायों, हाशिए के समुदायों तथा समाज के पिछड़े वर्गों की महिलाएँ और लड़कियाँ अपनी निम्न सामाजिक आर्थिक स्थिति तथा कानून और न्याय व्यवस्था तक पहुंचकर न्याय पाने की अपनी कम शक्ति के कारण अधिक असुरक्षित हैं, आसानी से शिकार बन सकती हैं। पंद्रह दशमलव नौ शब्दावली। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी, नई दिल्ली, गृह मंत्रालय, भारत सरकार, नई दिल्ली का एक अंग है। एनसीआरबी का उद्देश्य राष्ट्रीय पुलिस को सूचना प्रौद्योगिकी से सशक्त बनाकर उन्हें कानून को प्रभावी ढंग से लागू करवाने और जनता की सुविधाओं को सुधारना है। गृह मंत्रालय ने एनसीआरबी को एक नई ज़िम्मेदारी अपराध एवं अपराधी खोज नेटवर्क तथा व्यवस्था सीसीटीएनएस परियोजना के साथ दी है। लगभग पंद्रह हज़ार पुलिस थानों में से लगभग बारह हज़ार में एक सौ प्रतिशत एफ I R ऑनलाइन दर्ज किए जा रहे हैं। प्रार्थना पत्र का सॉफ्टवेयर 12,500 जगहों पर लगाए गए हैं। पंद्रह दशमलव एक एक अभ्यास के लिए प्रश्न एक, भारत में लिंगाधारित हिंसा के प्रमुख रूपों की चर्चा कीजिए। दो, भारतीय समाज में लिंगाधारित हिंसा के मुद्दे का हल ढूंढना क्यों महत्वपूर्ण है, उदाहरण सहित चर्चा कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।